CIVILS ONLY में आप सभी का स्वागत है। करंट अफेयर सीरीज का पार्ट 27 आज हम डिस्कस करने वाले हैं और इसमें मार्च और अप्रैल के मिक्स करंट अफेयर बनाए गए हैं। आगे भी जो वीडियो, एक दो वीडियो आएगा उसमें मार्च अप्रैल के मिक्स करंट अफेयर्स रहेंगे। उसके बाद जब मार्च के करंट अफेयर खत्म हो जाएंगे, अप्रैल के करंट अफेयर जो बचे रहेंगे वो होंगे। उसके बाद मई से प्योर मई के करंट अफेयर चलाए जाएंगे। आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, यूक्रेन में फंसे भारतीयों को बचाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? ऑप्शन हैं ऑपरेशन गंगा, ऑपरेशन काला सागर, ऑपरेशन यूक्रेन या फिर ऑपरेशन भारत। इसका राइट आंसर है option A, operation Ganga. Ukraine पर हालिया रूसी आक्रमण के बीच भारतीय नागरिकों को यूक्रेन से निकालने के लिए भारत सरकार द्वारा ऑपरेशन गंगा चलाया गया था। इसमें भारत पहुंचने के लिए यूक्रेन के पड़ोसी देशों जैसे कि Romania, Hungary, Poland, Moldova, Slovakia, इन्होंने भी परिवहन सहायता दी थी। हाल ही में विदेश मंत्री ने संसद में ऑपरेशन गंगा का जिक्र करते हुए कहा कि इतने बड़े स्तर पर किसी भी देश ने बचाव अभियान नहीं चलाया है। भारत दुनिया का पहला ऐसा देश है जो कि बीस हजार नागरिकों को अपने देश वापस ले आया, ले आया है। यूक्रेन से नब्बे विमानों से भारतीय नागरिक स्वदेश लाए गए। इसके अलावा एक चीज़ जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट और याद रखनी है वो है यूक्रेन के सीमावर्ती देश या समुद्र। तो कुछ पड़ोसी देशों को आपने देख ही लिया, यानी Romania, Hungary, Poland, Moldova, Slovakia. इसके अलावा आप यहाँ मैप पर बेलारूस को देख सकते हैं जो कि यूक्रेन के उत्तर में है, और रूस जो कि इसके पूर्व में और दक्षिण में है काला सागर। तो कुल सेवन कंट्रीज़ हैं जो यूक्रेन को बॉर्डर करते हैं और ब्लैक सी इसके दक्षिण में है जो यूक्रेन के बॉर्डर को टच करता है। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बूचा नरसंहार किस देश से संबंधित है? ऑप्शंस है सीरिया, यूक्रेन, पाकिस्तान या फिर अफगानिस्तान। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, यूक्रेन से। हाल ही में भी बूचा नामक कीव के उपनगर में तीन सौ से अधिक शव मिले हैं। कुछ शवों के हाथ बंधे हुए हैं, मांस जले हुए थे और कुछ के सिर के पिछले हिस्से में गोली मार दी गई थी। और इस नरसंहार की तुलना द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान नागरिकों की हत्याओं से की जा रही है। देखिए, रूस और यूक्रेन के बीच जो हालिया युद्ध हुआ है उसमें बूचा नरसंहार की बात सामने आने के बाद पूरी दुनिया में रूस की आलोचना हो रही है। और रूस की ओर से भी एक बयान जारी किया गया है जिसमें कहा है कि बूचा से जो भी तस्वीरें आई हैं वह यूक्रेन द्वारा पश्चिमी देशों और मीडिया पर दबाव बनाने के लिए बनाई गई तस्वीरें हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भारत का संयुक्त साहित्य उत्सव साहित्य अकादमी का फेस्टिवल ऑफ लेटर्स साहित्योत्सव कहाँ आयोजित हुआ है? ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, जम्मू और कश्मीर या फिर नई दिल्ली। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, नई दिल्ली। भारत का संयुक्त साहित्य उत्सव साहित्य अकादमी का फेस्टिवल ऑफ लेटर्स साहित्योत्सव नई दिल्ली में शुरू हुआ है। फेस्टिवल ऑफ लेटर्स 2022 भारत की आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में आयोजित किया गया है। फोर्थ क्वेश्चन है, भारत निम्नलिखित में से किस देश के साथ धर्म गार्जियन सैन्य अभ्यास करता है? ऑप्शंस हैं जापान, श्रीलंका, म्यांमार या फिर सिंगापुर। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, जापान के साथ। धर्म गार्जियन 2022 एक वार्षिक सैन्य अभ्यास है जो कि भारतीय सेना और जापान के बीच में प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है। दोनों देशों के शस्त्र सशस्त्र बलों के बीच एक तालमेल स्थापित करने का यह अनूठा अवसर प्रदान करने वाला यह अभ्यास भारत जापान मैत्री के कालातीत संबंधों को मजबूत करने की दिशा में केंद्रित है। चलते हैं नेक्स्ट पे। निम्नलिखित में से किस राज्य ने राज्य में पहले ड्रोन स्कूल का उद्घाटन किया है? ऑप्शन है गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश। अभी हाल ही में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने संयुक्त रूप से मध्य प्रदेश के ग्वालियर में पहले ड्रोन स्कूल का उद्घाटन किया है। यह ड्रोन स्कूल मध्य प्रदेश के विभिन्न शहरों में खोले जाने वाले पाँच ड्रोन स्कूलों में से एक है। अन्य चार शहर हैं जो कि भोपाल, इंदौर, जबलपुर और सतना है। तो ये टोटल पाँच शहर हैं। चलते हैं नेक्स्ट पे। निम्नलिखित में से किसने भारत के विकास में श्रम की भूमिका नामक एक पुस्तक लॉन्च की है? ऑप्शंस हैं भारत के राष्ट्रपति ने, भूपेंद्र यादव ने, अश्विनी वैष्णव या फिर भारत के प्रधानमंत्री ने। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, भूपेंद्र यादव द्वारा लॉन्च किया गया है। अभी हाल ही में श्रम और रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने भारत के विकास में श्रम की भूमिका नामक एक पुस्तक लॉन्च की है और वीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान ने इस पुस्तक को प्रकाशित किया है। इस पुस्तक का प्रकाशन आज़ादी का अमृत महोत्सव के आइकोनिक वीक समारोह का हिस्सा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कोलगेट पामोलिव इंडिया लिमिटेड का सीईओ और एमडी अभी हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है अनुपमा राय, सुरभि ज्योति, रीना सेन या फिर प्रभा नरसिम्हन को। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, प्रभा नरसिम्हन को। कोलगेट पामोलिव इंडिया लिमिटेड का सीईओ और एमडी प्रभा नरसिम्हन को नियुक्त किया गया है। वह राम राघवन की जगह लेंगी, जिन्हें कोलगेट पामोलिव कंपनी में प्रेसिडेंट एंटरप्राइज ओरल केयर के रूप में पदोन्नत कर दिया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भारत की राष्ट्रीय साहित्य अकादमी ने अपनी अड़सठवीं वर्षगांठ के अवसर पर निम्नलिखित में से कौन सी कविता प्रकाशित की है? ऑप्शंस है आजीवन प्रतीक्षा, आजमाइश, मानसून या फिर कारे बादल कारे नैना। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, मानसून। भारत की राष्ट्रीय साहित्य पत्र अकेडमी ने अपनी अड़सठवीं वर्षगांठ के अवसर पर भारतीय कवि व राजनयिक अभय के की एक बुक लेंथ वाली कविता मानसून प्रकाशित की है। और ये मानसून जो है चार पंक्ति और 150 छंदों की एक कविता है जो कि मेडागास्कर में अपनी यात्रा शुरू करता है और समृद्ध वनस्पतियों, जीवों, भाषाओं, व्यंजनों, संगीत, स्मारकों, परिदृश्यों और परंपराओं का आवाहन करते हुए मानसून के मार्ग का अनुसरण करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आकाशवाणी की शीर्ष देशों की नवीनतम रैंकिंग में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? ऑप्शंस हैं चाइना, पाकिस्तान, नेपाल या फिर बांग्लादेश। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, नेपाल। आकाशवाणी की शीर्ष देशों की नवीनतम रैंकिंग में नेपाल की पहली रैंकिंग पर बने रहना और पाकिस्तान का लगातार दूसरे महीने शीर्ष दस में बने रहना पड़ोसी देशों में आकाशवाणी की बढ़ती लोकप्रिय लोकप्रियता का परिचायक है और जहाँ पे एआईआर लाइव स्ट्रीम सबसे ज़्यादा लोकप्रिय हैं।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में कौन सा जहाज ब्रह्मपुत्र नदी में सबसे अधिक नौकायन करने वाला जहाज बन गया है? ऑप्शन है नौका ship, Ram Prasad Bismil ship, Tarini ship या फिर सागर। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, राम प्रसाद बिस्मिल जहाज। सबसे बड़ा समुद्री जहाज एम बी राम प्रसाद बिस्मिल ब्रह्मपुत्र नदी में सबसे अधिक नौकायन करने वाला जहाज बन गया है। नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय की यह सबसे बड़ी उपलब्धि है और यह बेड़ा नब्बे नब्बे मीटर लंबा और छब्बीस मीटर चौड़ा है। तो ये थे Current Affairs मार्च और अप्रैल के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs. मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.